Hello friends, julikitchen hindi में आपका स्वागत है। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं मीठी कद्दू की सब्ज़ी की रेसिपी, या फिर आप इसको Sweet pumpkin की रेसिपी कह सकते हैं या कद्दू की सब्ज़ी बोल सकते हैं। तो आज हम इसी की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार होता है, खट्टी मीठी बनने वाली सब्ज़ी है ये। तो चलिए इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा के जी पंपकिन लिया था, तो हाफ के जी पंपकिन को मैंने थोड़ी सी थिक टुकड़ों में कट कर लिया है। तो ये बिल्कुल कट कर रेडी हो चुका है और अब हम इसको पहले वॉश कर लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पर मैंने पंपकिन को अच्छे से वॉश कर लिया है और जो इसका बीज है इसको बिल्कुल भी मत फेंकिएगा, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर डालेंगे हम दो से तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल, आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे, दो तेज़पत्ता डालेंगे और दो सूखी मिर्च डालेंगे तोड़ के। इन सबको हम हल्का ब्राउन होने तक पका लेते हैं। तो यहाँ पर ये ब्राउन हो चुका है। तो अब हम डालेंगे एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। लगभग दस सेकंड के लिए पकाएंगे। उसके बाद हम डाल देंगे पंपकिन। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा पक चुका है, तो अब हम डाल देंगे पंपकिन। पंपकिन को डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करके और स्टार्टिंग में हम एक मिनट तक इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे। तो यहाँ पर हम इसको कवर कर देते हैं और पका लेते हैं एक मिनट तक। तो यहाँ पर एक मिनट हो चुका है, ढक्कन को खोल देंगे और फिर से मिक्स कर लेते हैं। अब जो गैस का फ्लेम है वो हम मीडियम करेंगे और अब हम सबसे पहले डालेंगे यहाँ पर नमक। नमक हम थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि हम यहाँ पर पंपकिन की खट्टी मीठी सब्जी बना रहे हैं, तो हमें यहाँ पर शुगर भी डालना है, इसलिए हम नमक थोड़ा सा ही ले रहे हैं। नमक को लेके हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हम डालेंगे चिली पाउडर। तो आधी छोटी चम्मच चिली पाउडर डाला है मैंने और आधी चम्मच डालेंगे हम शुगर। आप यहाँ पर गुड़ भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैं हल्दी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि पहली चीज़ तो ये ऑटो ये ऑलरेडी येलो होता है, इसमें हल्दी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और दूसरी कि हमारे घर के बड़े कहते हैं कि जब भी ये स्वीट वाली पंपकिन है ना, इसमें हल्दी पड़ता ही नहीं है, हल्दी नहीं देना चाहिए। तो इसलिए मैं यहाँ पर दो रीज़न से हल्दी नहीं डाल रही हूँ। अगर आप नहीं मानते हैं तो आप डाल सकते हैं, बट ये सब्ज़ी ऑलरेडी येलो है तो इसमें हल्दी नहीं डालेंगे हम। और अब हम इसको कवर करके लगभग सात से आठ मिनट तक पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में इसको हम चलाते रहेंगे। तो यहाँ पर लगभग दो मिनट हो गया है। दो तीन मिनट के बाद हम ढक्कन को खोल देंगे, फिर से इसको मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा फ्राई हो चुका है, ये देखिए। बट इसको अभी हमें तीन चार मिनट तक और पकाना है ताकि ये बहुत ही टेस्टी बने।
तो इसको मैं यहाँ पर फिर से कवर कर देती हूँ और कवर करके इसको हम तीन से चार मिनट तक और पकाएंगे। तो यहाँ पर लगभग तीन चार मिनट हो गया है। तो फिर से ढक्कन खोलेंगे और आप देख सकते हैं ये जो हमारी स्वीट पंपकिन या कद्दू की सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। इससे ज़्यादा इसको अब हम नहीं पकाएंगे, ये बहुत ही अच्छा बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए, आपको देखने से ही लग रहा होगा ये बिल्कुल प्रिपेयर हो चुका है सर्व करने के लिए। तो यहाँ पर मैं सर्विंग प्लेट में निकाल के दिखा रही हूँ आपको। तो ये देखिए, स्वीट पंपकिन की सब्ज़ी या फिर कद्दू की खट्टी मीठी सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इस सब्ज़ी को पूरी पराठे के साथ, चावल दाल के साथ, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरा तो ये सब्ज़ी बहुत ही फेवरेट है, मैं अक्सर इस सब्ज़ी को बनाकर खाती हूँ। तो आप इस तरीके से बनाकर ट्राई कीजिए, आपको डेफिनेटली बहुत पसंद आएगा। आपके घर के बच्चे बड़े सब बहुत पसंद करेंगे। तो फटाफट जाइए, बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। और अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही Bell Icon है उसको भी हिट कर लीजिए ताकि आपको मेरा हर वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए।